हाई अब्रीबरन आम चंदेश महता विलकम बैक तो माई चैनल स्टेप अप तो एच्पीजी के इस टॉप 500 सीरीज में आप सभी का स्वागत है पार्ट बन और पार्ट टू में हमने एक से लेकर 200 क्वेशन तक को सॉल्व कर दिया है आज हम डिसकस करेंगे 200 क्वेशन के ओनवर्ड और यह 500 की सीरीज को कम्टिक करेंगे तो लेट्स डिसकस विद दा क्वेशन तो क्वेशन है आपके पास सूपर सिद गायंतरिंग एन मुलगान पाहरिया किस जिले में स्थित है तो यह जो पहड़या है यह आपके डिस्टिक की नौर में है नेक्स कोशन है आपके पास इन मैसे सही पर निशान लगाए सतलुज की नौर जिले से निकलती है सतलुज नाकोजिल से निकलती है की नौर जिला सतलुज नदी के दोनों किनार उपस सिथ है नेक्स्ट कोशन की तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट आपके पास पहाडिस्थान, डलहौजी, शिमला, मंडी एवं सोलन किस क्षेत्र में सिथ है तो यह आपके मद्दे हिमाले में सिथ है नेक्स्ट है हिमाजल परदेश की कौन सी जील साथ जीलो का समूह है यह बहुत ही important question है आ बहुत ही important question है नेक्स्ट आपके पारवती घाटी में सिथ खीर गंगा गरम पानी का चश्मा किस जीले में सिथ है यह पारवती घाटी आपके डिस्टिक कुलो में है नेक्स्ट आपके पास मुख्यते हिमाजल परदेश का वातावरन किस श्रेणी में रखा जा सकता है तो सूपरसिद गंदग चश्मा विशिष्ट ब्यास नदी के किनारे किस जीले में सिथ है तो यह जो है आपके डिस्टिक मंडी में है नेक्स्ट है सोलंग घाटी किस जीले में सिथ है तो सोलंग घाटी आपके डिस्टिक कुलो में है नेक्स्ट है सूपरसिद सराज क्षेतर क कौन से जिले में सित है तो स्राज क्षेतर आपके डिस्टिक कुलू में है नेक्स टै पंदरा अप्राइल 1948 को स्तापना के समय हमाचर परदेश का कुल क्षेतर फल कितना था तो यह आपका जो है 27,018 वर किलोमेटर था और आज की रेट में आपके 55,630 वर किलोमेटर है नेक् सूपरसिध चौन्तो घाटी किस जिले में सित है तो यह है आपके डिस्टिक बिलासपूर नेक्स टै धावी घाटी किस जिले में सित है तो यह आपके बिलासपूर में है बिलासपूर जिले में सतलु नदी का अंतिम पढ़ाव कहां पर है तो यह आपके नीला जो है आपक सतलुज नदी में डिस्टिक्ट बिलासपुल में मिलती है। नेक्स्ट सिर्हाइ टैंक सतानीय भाशा में जिसको टोबाव कहते हैं किस दित है तो यह आपके बिलासपुल में है जम्ताल तैंक अगेन यह किस दित है यह तो सही अंसर आपका बिलासपूर नेक्स्ट आपके पास 1966 में पंजाब पहाड शित्रों के विलेज से हिमाचल परदेश का कुल कितना भूबाग मिला था तो ये था 27,670 वरक किलोमेटर नेक्स्ट है चिर्चिन नाले की उत्पती किस थान से माने जाती है तो ये है दोलादार की उत्री धलान से नेक्स्ट है बहुत इंपॉर्टन कोशन है बलहे घाटी किस जिले में सित्थ है जो कि बहुत ही उपजाओ घाटी माने जाती है ये आपके डिस्टिक मंडी इसका सही अंसर होगा नेक्स्ट है निमलिकित में से 1951 में कौन सा हिमाचल परदेश का जिला नहीं था तो मंडी था, चमबा था, सिमौर था, महासू था तो जो आपका डिस्टिक शिमला है ये आपका उसमें पार्ट नहीं था नेक्स्ट है 1966 तक उन्ना तहसिल किस जिले की भाग थी तो ये आपके हुश्यारपूर नेक्स्ट है आपके पास 1966 में हिमाचल में विले से पहले नालागर ख्षेतर किस जिले का अंग था तो ये आपके अंबाला का था संगवाना टैंक किस जिले में सित है तो यह आपके विलासपुर में है निकोड़ा दरा जिसकी उंचाई 4750 मीटर है किस जिले में सित है तो यह आपके जो है सही अंसर होगा कांगडा एवं भरमौर हाती धार कौनसे जिले में सिथ है तो यह आपके दो नदिया बहती है एक आपके चंदर भागा जिसे चिनाव नदी और दूसरी आपकी रावी नदी जो कि जिसका origin है आपके district कांगडा और कांगडा के बाद ये आपके district चंबा में जाती है next आपके पास question है निमेलिकित मैंसे किस स्थान पर चंद्रा एवं भागा का संगम सान होता है तो ये बहुत important है तांडी नामक स्थान में लाहल स्विती में ये मिलती है चंद्रा और भागा और चिनाव नदी का निर्मान करती है नेक्स्ट आप नदी किस स्थान पर चंबा जिले में प्रवेश करती है तो इसका जो सही अंसर है आप मुझे comment box में जरूर comment कीजिए next आपके पास because I am not sure about this answer नेक्स्ट आपके पास हिमाचल परदेश में बहने वाली निमिलिखित मैसे कौन सी नदी में सोना पाया जाता है तो ये आपका सही अंसर है चिनाव next आपके रावी किस थान पर चंबा जिले में आखिरी पड़ाव बनाती है तो ये आपके खेरी नामकसान पर आखिरी पड़ाव बनाती है रावी रिवर next है निमिलिकित मैसे सन 1954 में कौन सा भाग हिमाचल परदेश का पांचवा जिला बना था ये बहुत इंपॉर्टन है बिलासपुर आपकी फिफ्थ जो है डिस्टिक बनी थी हिमाचल परदेश की next है सन 1960 में कौन सा भाग हिमाचल परदेश का छटा जिला बना था तो ये चीनी तहसील को अलग करके जो है डिस्टिक की नौर को बनाया गया था महसू की जो चीनी तहसील थी उससे अलग करके जो आपके डिस्टिक नौर की फॉर्मेशन होई थी next है सूपरसिद स्थल पांगी स्मुदर तल से कितनी उंचाई पर है तो 14,528 फूल next है हिमाचल परदेश की राजधानी शिमला स्मुदर तल से कितनी उंचाई पर है तो 24,211 मेटर इसका साई अंसर है next है जिला हमीरपूर का कुल किशेतरफल कितना है तो ये है 1118 वर किलोमेटर next हिमाचल परदेश का कुल प्रतिशत भू भाग हमीरपूर में कितना आता है तो ये 2.03% जो है हमीरपूर जिला का आता है आपके हिमाचल परदेश में आफिक वरतमान सित्री में कांगडा जिले का निर्माड कब हुआ था तो इे आफक्ने अबान Ninja नेक्स्ट आपके रास पंजाब राजे के अधीन कांगडा से अलग नए कुलू के जिले का निर्मान कब हुआ, सन 1963, नेक्स्ट बात करें, तो सुपर सिध चैडविच जहरना, शिमला जिले में कहां पर है, किसके नजदेक है, ये भी कॉशन पूचा जाता है, तो ये आपके हंगरंग, नीचार, पूह, मोरंग, तो सही अंसर इसमें जो दिया था, वो आपके हंगरंग था, नेक्स्ट आ किनौर जिले का मुख्याले कहां पर सिथ है, तो ये आपका रिकॉंक्विट रहाएं अंसर होगा, नेक्स्ट आपके निर्मान की सिध पहले, किनौर जिले की, चिनी तहसिल थी, ये important है, पूछा जाता है तो ये आपके चिनी तहसिल आपके महासू जिले की थी महासू जिले से ही आपका किनषत जिल्ला जो है और जिले हुआ है, नेए किनषत जिले में अंदराश्टर सिमा के शुदाए citys के शुरुआतकिस्थान पर होती है तो यह आपके प्रेच्छु नामक स्थान पर होती है नेक्स है कि नौर जिले में सित लियो पारजिल चोटी की उंचाई कितनी है तो 3791 मिटर इसकी उंचाई है नेक्स है शिपकी चोटी किस जिले में सित है तो यह आपके डिस्टे की नौर में है नेक्स है सूपर सित पंचपूला प्रियाटक स्थल कहां पर है तो ये आपके चमबा जिले के डलहौजी में है नेक्सट है देवकुंड नामक स्थान कहां पर है ये आपके डलहौजी में है नेक्सट है रहला जरना किस जिले में स्थित है जो कि ठंडे पानी का जरना है ये आपके किस नदी पर बनाया गया है यह भी आपके जो है बहुत important question है तो यह आपके ब्यास नदीज का जो है सही अंसर होगा नेक्स है नेक्स है लाहुल स्विती में सित गेफांग चोटी की कितनी उंचाई है तो चौनसर सो मीटर इसकी उंचाई है नेक्स है राइधानी शिमला में कितनी मापी जाती है तो यह 155 cm मापी जाती है लास्ट कुशन है आज के लिए कुलो जिले में सित मेवा किंदनो चोटी की उंचाई कितनी है तो यह है उनसर सो चौनसर मीटर तो यह थे आज के आपके HPG के जोग्राफिक पोशन के 100 questions I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो किसी question में doubt हो तो comment section में दूर comment कीजे and if you find this video useful तो please video को like कीजे, share कीजे, channel को subscribe कीजे and thanks for watching, step up, stay connected.